हेलो एवरीवन, हमारी आज की रेसिपी है कढ़ी। यूजुअली हम कढ़ी को दही और बेसन को मिलाकर बनाते हैं, लेकिन आज की इस रेसिपी में हम कहीं भी बेसन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं बिना बेसन के बनने वाली Tasty Kadhi की रेसिपी। इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे मूंग दाल को। ये मूंग दाल मैंने चार घंटे भिगो कर ले ली है। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भी भिगो सकते हैं। चलिए इसे ग्राइंड कर लेते हैं। इसे बिना पानी डाले मैंने ग्राइंड किया है। देखिए कुछ ये इस तरह से दिखेगी। अच्छा फाइन पेस्ट जैसा इसका बन गया है। अब हम इसके दो पार्ट करेंगे। तीन चौथाई पार्ट हम इसका अलग कर देंगे, जिससे हम पकौड़े बनाएंगे, और वन फोर्थ पार्ट से हम कढ़ी बनाएंगे। तो ये मैंने पकौड़े के लिए काफ़ी अलग कर दिया है। और देखिए वन फोर्थ पार्ट अभी मिक्सर जार में ही लगा हुआ है, इसको हम कढ़ी बनाएंगे। ये एक कटोरी मैं खट्टा दही इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह मट्ठा या छाछ भी ले सकते हैं, लेकिन ये खट्टा होना चाहिए। इस दही को मूंग दाल के साथ मिलाकर एक बार हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये हमारा कढ़ी के लिए बैटर तैयार है। चलिए पकौड़े वाला जो पार्ट हमने अलग करा था उसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा, आधा छोटा चम्मच chilli flakes और थोड़ी सी heeng। जनरली पकौड़ियों में हम ये सारी चीज़ें डालते हैं और इन सबको डाल के हम अच्छी तरह इसको फेंट लेंगे। थोड़ा सा एयर पॉकेट्स बन जाएंगी और हमारी पकौड़ियाँ फूली हुई बनेंगी। चलिए अब कढ़ी बना लेते हैं। मैंने लिया है एक पैन में एक छोटा चम्मच मस्टर्ड oil, इसमें आधा छोटा चम्मच मेथी दाना, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा और दो से तीन ग्रीन चिली डालकर थोड़ा सा फ्राई करेंगे। थोड़ा सा फ्राई हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा से भी कम हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच मिर्च पाउडर और जो बेसन और मूंग दाल का हमने पेस्ट बनाया था वो पूरा हम इसमें डाल देंगे। अब ये बहुत गाढ़ा है तो इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी भी पड़ेगा। अब इसे पंद्रह मिनट के लिए हमें धीमी आंच पर पकाना है। जब तक ये पक रही है चलिए हम पकौड़ी बना लेते हैं कढ़ी के लिए। एक पैन में मैंने oil हीट करा है। जैसे ही ये अच्छी तरह गर्म हो जाता है हम इसमें जो बैटर हमने बनाया था पकौड़ी के लिए उससे हम छोटी-छोटी पकौड़ी बना लेंगे। पकौड़े बनाते समय गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। अगर आप ये स्लो रखेंगे तो सारा तेल पकौड़ियाँ एब्जॉर्ब कर लेंगी, तो इसे हमें मीडियम हॉट oil में फ्राई करना है। जितनी भी आप एक बार में हैंडल कर सकें उतनी पकौड़ी हम बना लेंगे एक साथ। जैसे ही ये कलर चेंज करना शुरू करती हैं हम इन्हें स्पैचुला से चला देंगे और दोनों तरफ से अच्छा गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे।
ये फ्राई हो चुकी हैं, देखिए कलर इनका चेंज हो गया है, गोल्डन ब्राउन हो गया है। चलिए इन्हें एक अब्जॉर्बेंट पेपर पे निकाल लेते हैं। पकौड़ी बनके तैयार हैं। कढ़ी भी हमारी हो चुकी है, इसे भी 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। कढ़ी की थिकनेस आप चेक कर सकते हैं, अगर आप योगे गाढ़ी लगती है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें पकौड़ी डाल देंगे और इसे 15 मिनट के लिए पकाएंगे। अभी तक हमने इस कढ़ी में नमक बिल्कुल नहीं डाला है। अब इस स्टेज पे हम नमक डालेंगे। अगर इससे पहले हम नमक डाल देंगे तो कढ़ी का दही जो है वो फट सकता है। तो अब यहाँ पर हम नमक डाल देंगे और इसे 15 से 20 मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाएंगे। फ्रेंड्स, ये कढ़ी बहुत ही टेस्टी और बहुत डाइजेस्टिव होती है। टेस्ट में भी अलग होती है और हेल्थ के भी बहुत बेनिफिट्स होते हैं। तो आप इसे एक बार बनाकर ज़रूर देखें, आपको बहुत पसंद आएगी। ये बनके बिल्कुल तैयार है। चलिए एक सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं। अब हम इस कढ़ी के लिए एक तड़का बनाएंगे, क्योंकि तड़के के बिना तो कढ़ी हो ही नहीं सकती। एक तड़का पैन में मैंने एक चम्मच देसी घी लिया है, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा डालेंगे, हींग डालेंगे। ये दोनों जैसे ही चटक जाता है, लास्ट में आधा चम्मच red chilli powder डालेंगे। गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे कढ़ी के ऊपर पोर कर देंगे। हींग जीरे के तड़के के बिना कढ़ी नहीं बनती है, इसका होना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए कढ़ी हमारी बनके तैयार है। इसे आप पूरी, पराठे, चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत अच्छी, बहुत टेस्टी और बहुत हेल्दी कढ़ी बनती है। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो please like and subscribe my channel Nikki's Rasoi. Thanks for watching.